नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है देखिए cycle accessories के ऊपर। यहाँ पर मैं आज आपको सारी एक्सेसरीज ये जितनी भी है सारी हम चला के दिखाएंगे कि किस तरीके से कैसे वर्क करती है और किस तरीके से आप जो है इसे परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जितना भी प्रोडक्ट है मैं अपनी शॉप पे इसे रखता हूँ, यहाँ पर मैं सेल करता हूँ, लेकिन यहाँ पर जो है मैं लोकल ही सेल करता हूँ, ऑनलाइन कोई भी नहीं सेल करता। तो यहाँ पर मैं आपको अमेज़ोन का लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक एक हॉर्न एक एक लाइट जो है टेस्ट करके मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से वर्क करती है, कैसे आप उसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं cycle light से। जो हमारे, जो हमारा जो पहिए का वाल बॉडी होता है वहाँ पर हम इसे लगा सकते हैं, जहाँ से हम हवा भरते हैं। तो इसको ऑन करने के लिए हमें सिंपली इस तरीके से इसे राउंड करना पड़ता है और ये इस तरीके से जलती है। देखिए, तो ये हमें सबसे सस्ती मिल जाती है। तो हम इसे अपनी शॉप पे सिर्फ दस रुपये की बेचते हैं, क्योंकि मेरे को बहुत से भाई कहते हैं कि सर आप जो है प्राइस भी बताया करो। तो मैं प्राइस आपको वो बता रहा हूँ जो मैं अपनी शॉप पे इसको सेल करता हूँ। तो यहाँ पर जो इसका प्राइस है वो दस रुपये है। दस रुपये में ये वाली लाइट जो है आपको सिंगल पीस मिलती है। ये देखिए इस तरीके से। फिर आ जाते हैं यहाँ पर जो हमारे पास है हैंडल बार लाइट। ये जो हैंडल के साइड में लगती है ये वो लाइट है, और इसको जब हम जलाएंगे तो इसको भी हमें राउंड करना पड़ेगा। ये देखिए, जब हम इसको राउंड करेंगे तो इस तरीके से ये लाइट हमें जलती हुई दिखाई देगी। ये देखिए, तो ये वाली लाइट जो है हम पचास रुपये की यहाँ पर दो पीस बेचते हैं, यानी कि एक हैंडल के सेट के अंदर दो लगती है तो पचास रुपये की दो लाइट। क्योंकि देखिए यहाँ पर जो है ये मैं आपको होलसेल रेट नहीं बता रहा हूँ, ये रेट मैं वो बता रहा हूँ जो हम यहाँ पर अपनी शॉप पे इसका जो प्राइस रखते हैं। तो ये वाले सारे जो प्रोडक्ट है आप अमेज़ोन से खरीद सकते हैं, वहाँ का मैं लिंक जरूर डाल दूंगा। अब देखिए दूसरी जो लाइट आती है हमारे पास वो आती है जो हमारी बाइक में भी यूज होती है और cycle में भी यूज होती है। तो ये होती है हमारी सेंसर लाइट। सेंसर लाइट का क्या काम होता है कि जब हमारी cycle या बाइक चलेगी तभी ये लाइट जलती है। तो इसको भी मैं आपको एक पीस ओपन करके दिखाता हूँ ये वर्क किस तरीके से करती है। तो कुछ इस तरीके से ये हमें लाइट मिल जाती है, और जब हम इसको पहली बार लेते हैं तो यहाँ पर हमें जो सेल के अंदर यहाँ पर एक ये देखिए जो पैकिंग देखने के लिए मिलती है, इसको हम निकाल देंगे, रिमूव कर देंगे और फिर इसको जो बंद कर देंगे तो हमारी जो लाइट है वो वर्किंग में आ जाएगी। देखिए, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए अब ये जब हमारी cycle वर्क करेगी तो ये लाइट हमारी जलेगी। ये देखिए जिस तरीके से ये लाइट जल रही है, तो ये लाइट हमें कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। और इस लाइट के अंदर आपको कलर बहुत सारे मिल जाते हैं, रेड कलर भी मिल जाता है, ब्लू कलर भी मिल जाता है, और यहाँ पर ग्रीन कलर और येलो कलर, हर कलर में ये लाइट आपको मिलती है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो ये लाइट चलती है वो चलती है ब्लू कलर के अंदर। अगर आप ऐसी लाइट लेना चाहते हैं जो जल्दी ख़राब ना हो तो आप ब्लू कलर की ही लाइट लें और कोई सा कलर ना लें, क्योंकि जो ब्लू कलर की एलईडी होती है उसकी वोल्टेज हाई होती है और यहाँ पर तीन बैटरी डलने के कारण ये लाइट कभी भी ख़राब नहीं होती।
फिर हमारी नॉर्मली जो बहुत से भाई है वो साइकिलों में ऐसी लाइटें लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये पैकिंग जो होती है लाइट हमारी, तो ये वाली जो लाइट है हमारी, तो मैंने आपको ये नहीं बताया कि इसका जो प्राइस है वो होता है फिफ्टी रुपीज़, यानी कि हम इसे अपनी शॉप में फिफ्टी रुपीज़ में बेचते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये वाली जो लाइट है ये भी बहुत से भाई जो हैं, छोटे बच्चे जो हैं वो साइकिलों में यूज करते हैं। इसको देखिए चार वोल्ट की एलईडी है, यहाँ पर एक ऑन ऑफ स्विच मिलता है, एक नाइन वोल्ट का बैटरी कनेक्टर मिल जाता है, इस तरीके से भी इसमें मिल जाता है। तो यहाँ पर ये वाला जो हमारा सेल होता है ये होता है बीस रुपये का, यानी कि बीस रुपये का एक पीस होता है ये। इसके अंदर हमें तीन जो है पीस देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि तीन हमें यहाँ पर देखने के मिलते हैं, battery connector, on off switch और एलईडी लाइट। ये बीस रुपये का एक पैकेट होता है। तो ये भी बहुत से बच्चे जो है अपनी साइकिलों में या प्रोजेक्ट में यूज करते हैं। फिर यहाँ पर हमारे पास आ जाती है ये वाली लाइट, एलईडी लाइट। ये हमारी cycle के अंदर बैक लाइट है, जो बैक के अंदर भाई लगाते हैं, ये वो वाली लाइट है। तो इसको मैं दिखा देता हूँ ये किस तरीके से चलती है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ही हमें लाइट मिलती है, हमें इसके साथ डाटा केबल मिलती है और ये एक रिंग मिलती है। रिंग हमें इसलिए मिलती है इसको यहाँ पर फंसा के और किसी भी चीज़ में राउंड करके और इसको हम यहाँ पर लगा सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर ये वर्क कैसे करती है तो देखिए इसमें यहाँ पर मिल जाता है आपको चार्जिंग जैक। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये चार्जिंग जैक है। अगर ये डाउन हो जाती है तो हम इसे चार्ज भी कर सकते हैं। और इसकी ये देखिए जलती कैसे है, इसको एक बार ऐसे दबा के रखो, ये देखिए तो ये पहला मोड है, दूसरा दबाओगे दूसरा ये वाला मोड है, तीसरा दबाओगे तीसरा ये वाला मोड है, और फिर इस तरीके से ये डायरेक्ट जलती रहेगी। फिर दोबारा मोड वही वाला आ जाएगा और इसको दबा के रखोगे तो ये बंद हो जाएगी इस तरीके से। तो यहाँ पर ये वाली जो लाइट है ये मैं अपनी शॉप पे बेचता हूँ एक सौ चालीस रुपये की, यानी कि एक सौ चालीस रुपये में ये शॉप पे हम इसको सेल करते हैं। अब यहाँ पर आ जाते हैं ये वाला हॉर्न, इसके अंदर प्लस हमारा लाइट है प्लस हॉर्न है। यहाँ पर ये वाला हम सेल करते हैं दो सौ नब्बे रुपये का, दो सौ नब्बे रुपये में ये सेल करते हैं। तो देखिए ज़रूरी नहीं है कि ये हमारी शॉप पे अगर दो सौ नब्बे का है तो ये कहीं साढ़े तीन सौ का भी मिल सकता है, कहीं तीन सौ का भी मिल सकता है, क्योंकि देखिए हर जगह का जो रेट अलग अलग होता है। इसके अंदर हमें देखने के लिए कुछ इस तरीके से मिल जाता है और यहाँ पर हमें एक डाटा केबल भी बॉक्स में देखने के लिए मिलती है। अब देखिए इसकी जो लाइट है वो कुछ इस तरीके से होती है। देखिए एक यहाँ पर एक मोड हो गया, ये लो वाला मोड हो गया और ये ब्लिंक वाला हो गया, यानी कि डिस्को वाला। और इसके अंदर जो साउंड है वो हमें कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलता है। अगर मैं इसको दबा के रखूंगा तो इसको जो साउंड है वो चेंज हो जाएगा। देखिए ये देखिए इसका साउंड चेंज हो गया, और फिर मैं इसको दबा के रखूंगा फिर इसका साउंड चेंज हो जाएगा।
ये देखिए, अब देखिए इसका फिर साउंड चेंज हो गया। तो इस तरीके से इसमें चार या पाँच साउंड आते हैं देखने के लिए। तो यहाँ पर इसके साउंड जो है वो आराम से चेंज कर सकते हैं और जो इसका चार्जिंग है वो चार्जिंग पॉइंट यहाँ होता है। देखिए ये इसका चार्जिंग पॉइंट है। तो ये भी आपने देख लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ लेजर लाइट। ये देखिए, ये लेजर लाइट भी बहुत ज़्यादा सेल होती है और इसको हम सेल करते हैं डेढ़ सौ रुपये में। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से ये देखने के लिए मिलती है हमें और मैं इसको ओपन करके भी आपको दिखाता हूँ कि ये वर्क किस तरीके से करती है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें इसका यहाँ पर एक स्टैंड भी मिल जाता है, हम इसे cycle में आगे या पीछे कहीं भी लगा सकते हैं। और इसमें दो बटन मिलते हैं हमें, देखिए एक लेजर का मिला हुआ है और एक हमें एलईडी का मिला हुआ है। तो इसमें हम यहाँ पर बैटरी लगा के देखते हैं कि ये वर्क किस तरीके से करती है और कैसे इसके जलती है। तो यहाँ पर जो ये बैटरी लगेगी इसमें ट्रिपल ए की बैटरी लगेगी। ये देखिए ये बैटरी होती है हमारी, यहाँ पर देखिए ट्रिपल ए जो हमारे सेलों के अंदर यूज होती है। तो ट्रिपल ए की बैटरी लगेगी। ये वाली तो बैटरी हमारी देखिए ख़राब निकल गई, तो मैं ये दूसरी वाली ले लेता हूँ। तो इसको हम बैटरी को यहाँ लगाएंगे और इसको इस तरीके से लगाएंगे और कवर को यहाँ लगा देंगे। अब इसको टेस्ट करते हैं किस तरीके से जलती है। तो ये इसमें पहला मोड हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा मोड हो गया, ये चौथा मोड हो गया इसके अंदर, और इसी से ही ये बंद भी हो जाएगी। तो ये देखिए बंद हो गई। और लेजर लाइट जो है वो नीचे की साइड में देखने के लिए मिलती है। जब आप cycle चलाएंगे तो ये लेजर लाइट नीचे की साइड में जाएगी। ये देखिए, तो ये भी हमें देखिए तीन चार मोड के अंदर मिल जाती है। ये इस तरीके से बंद हो गई। तो इस तरीके से ये हमें देखिए लेजर लाइट देखने के लिए मिलती है। ये देखिए, तो इसको हम बैटरी को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये भी आपने देख लीजिए। तो ये कुछ हमें इस तरीके से मिलती है। तो इसको भी कर देते हैं हम साइड, जिससे कि हमारा वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो। अब आ जाते हैं इस वाले हॉर्न पे। देखिए ये वाला हॉर्न हमें ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है पुलिस लाइट के अंदर, यानी कि इसके अंदर भी जो हॉर्न है वो ज़्यादातर पुलिस वाले जो हैं वो यूज होते हैं इसके अंदर। देखिए इसका जो साउंड है काफ़ी तेज़ है, लेकिन ये सिर्फ हॉर्न ही हॉर्न है। और यहाँ पर नाइन वोल्ट की बैटरी यूज होती है इसके अंदर। तो नाइन वोल्ट की बैटरी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो पहले जब आप शुरू में लेंगे तो इसे नाइन वोल्ट के आपको कनेक्शन करने होंगे, यहाँ पर बैटरी के कनेक्शन नहीं मिलते हैं। तो ये देखिए, ये मैं इसको ओपन करता हूँ। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर एक नाइन वोल्ट का बैटरी लगा हुआ है, ये देखिए। तो इसको मैं कवर को लगा देता हूँ। और यहाँ पर आपको जो है इसका साउंड काफ़ी तेज़ मिल जाता है देखने के लिए। अभी मैं इसका आपको साउंड भी सुनाऊंगा कि इसका जो साउंड है वो कैसा है।
तो इसको हम बंद कर देते हैं इस तरीके से। और इसका ये होल्डर मिल जाता है एक हैंडल पे कसने के लिए, इसको लगा सकते हैं। और इसका जो स्विच है वो अलग से मिलता है, देखिए। तो इसका साउंड सुनाता हूँ मैं आपको। तो इसके अंदर भी चार पांच मोड है, जब हम इसको दबा के रखेंगे तो साउंड चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर जो साउंड है वो काफ़ी देर में चेंज होता है, तो इसलिए मैं इसको नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन इसमें चार से पाँच साउंड आपको मिल जाते हैं। और मैं इसे अपनी शॉप पे जो है दो सौ बीस रुपये का बेचता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको कहाँ कितने का मिलता है। यहाँ पर मैं शॉप पे इसे दो सौ बीस रुपये का सेल करता हूँ। अब आ जाते हैं ये वाला हॉर्न। तो ये वाला जो हॉर्न है मैं सेल करता हूँ दो सौ रुपये में। तो दो सौ रुपये में यहाँ पर आपको लाइट भी मिलती है और प्लस हॉर्न भी मिल जाता है। तो यहाँ पर मैं इसको आपको दिखा देता हूँ एक बार ओपन करके। तो इसमें ये स्टेपलर लगा हुआ है, इसको निकाल देता हूँ मैं। तो देखिए सारे हॉर्न मैं आपको चला के इसलिए दिखा रहा हूँ, इससे आपको ये पता लगता है कि हॉर्न किस तरीके का है, कैसी आवाज़ है, कौन सा हॉर्न हमें लेना चाहिए। तो इस तरीके से ये हॉर्न के साथ हमें एक जो है हैंडल पे लगाने के लिए ये इसकी क्लैंप मिल जाती है। और ये नीचे साइड में इसकी बैटरी लगती है, यहाँ पर इसे ओपन करेंगे तो इसमें तीन बैटरी का ऑप्शन मिलता है ट्रिपल ए का। तो एक बैटरी हमारी ये, और एक हमने यहाँ लगा दी, और एक बैटरी हमारी ये, और इस तरीके से इसको कवर को हम लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला ये लाइट का है, ये देखिए हॉर्न का है ये। तो ये देखिए जितनी बार मैं इस बटन को प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पर साउंड चेंज हो रहा है। और ये लाइट का है हमारा, ये देखिए ये डिस्को में लाइट है, ये स्लो मोशन में है, और ये डायरेक्ट हमारी लाइट जल रही है देखिए। और लाइट भी इसकी काफ़ी तेज़ है। तो कुछ इस तरीके से हमें देखने के लिए ये लाइट मिलती है, और ये हम अपनी शॉप में दो सौ रुपये की सेल करते हैं। तो आप इसे ऑनलाइन देख सकते हैं ये आपको कितने की पड़ रही है। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं जिससे कि हमारी वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो। फिर हमें ये हेडलाइट देखने के लिए मिलती है, इसको मैं अपनी शॉप पे डेढ़ सौ रुपये की सेल करता हूँ। तो यहाँ पर ये हेडलाइट मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ किस तरीके से हम इसे चला सकते हैं। तो इसको यहाँ ओपन करते हैं, कुछ इस तरीके से हमें देखने के लिए मिलती है लाइट देखिए। और ये इसके जो क्लैंप है ये इसको इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे, इसी तरीके से ये लगती है देखिए। और इसके अंदर हमें एक बटन मिलता है यहाँ देखने के लिए, और इसको कैसे यूज करते हैं तो यहाँ पर हम इसको राउंड घुमाएंगे, ये इस तरीके से ये बाहर निकल जाएगी कवर, और ये इस तरीके से बाहर निकालेंगे तो इसमें चार बैटरी लगानी मिलेगी हमें, ट्रिपल ए की चार बैटरी, यानी कि एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। तो एक बैटरी हम यहाँ लगाएंगे, एक बैटरी यहाँ, एक बैटरी हमारी यहाँ लगेगी, और एक बैटरी हमारी यहाँ लगेगी। तो ये हमारी चारों बैटरी हो गई।
तो यहाँ पर देखिए हमने बैटरी चारों लगा दिया और इसको इसी तरीके से डालना है जहाँ पर ये हमारा स्विच दिया गया है, इसी तरीके से इसको सीधा यहाँ लगाएंगे और ये वाला जो होल्डर है इसको इस तरीके से बंद कर देंगे हम। ये देखिए ये बंद हो गया, हमारा लॉक हो गया। अब इस लाइट को मैं आपको जला के दिखाता हूँ। तो देखिए ये लाइट इसमें पहले हो गई डायरेक्ट, फिर यहाँ पर देखिए स्लो मोशन। तो इसके अंदर दो ही मोड दिए गए हैं, डायरेक्ट और स्लो मोशन का। ये देखिए, तो इसके अंदर से हम भी बैटरी निकाल लेते हैं वापसी। तो इसके अंदर आपको चार बैटरी देखने के लिए मिलती है दोस्तों। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं जिससे कि वीडियो हमारी और ज़्यादा लंबी ना हो। फिर आ जाता है हमारा ये वाला हॉर्न। ये वाला हॉर्न मैं अपनी शॉप पे दो सौ बीस रुपये का सेल करता हूँ, दो सौ बीस, दो सौ रुपये इतने तक में सेल कर देते हैं हम इसे। तो इसको भी मैं ओपन करके दिखाता हूँ ये किस तरीके से हमें देखने के लिए मिलता है। ये देखिए, ये वाला हमें कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलता है। इसके साथ हमें ये क्लैम्प मिल जाती है जो यहाँ पर लग जाती है, ये स्क्रू खोल के, और इसे हैंडल में हम कहीं भी लगा सकते हैं। तो इसको भी हम ओपन करते हैं, इसके अंदर भी हमें बैटरी को लगाना पड़ेगा। और साउंड चेंजिंग के लिए यहाँ पर ये दिया गया है इसके अंदर कंट्रोलर, जिससे हम साउंड को चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम इसको भी चेक करेंगे। तो इस तरीके से ये देखिए ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर जो बैटरी लगेगी वो डबल ए की बैटरी लगेगी दोनों। ये हम यहाँ लगा देंगे और ये वाली हम यहाँ लगा देंगे और इसको कवर को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला हम इसको चेक करते हैं और यहाँ पर जब साउंड हमें चेंज करना होगा तो इसको एक बार ऐसे घुमा देंगे। ये देखिए इससे इससे साउंड चेंज होते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से ये दोस्तों काम करता है। तो हम इसकी बैटरी भी बाहर निकाल लेते हैं और इसको कर देते हैं साइड, इसको बाद में पैक करेंगे। और अब आ जाते हैं हमारे पास ये वाली लाइट। देखिए ये हमारी हैंडल बार में इस तरीके से लग जाती है। इसमें रेड भी लाइट मिलती है और रेड और वाइट दोनों मिलती है लाइट हमें। तो इसको भी मैं आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ ये किस तरीके से वर्क करती है। तो ये देखिए ये हमें मिलती है रबर टाइप में। यहाँ पर हम हैंडल बार में कहीं भी इसको लगा सकते हैं। तो ये किस तरीके से चलती है देखिए, ये पहला मोड हो गया इसका। देखिए इसमें डिस्को भी है और इसमें स्लो मोशन भी है और बंद भी है। और इसमें लाल वाली हमें कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। देखिए इसका बटन ऊपर की साइड में ही होता है। देखिए और यहीं से ये बंद भी हो जाएगी और स्लो भी हो जाएगी। तो ये लाइट हम हैंडल बार में लगा सकते हैं। और ये वाली जो लाइट है मैं सौ रुपये की सेल करता हूँ, यानी कि जो एक पत्ता होता है वो इसका सौ रुपये का होता है दो लाइट का, जो हम इसे सेल करते हैं। फिर आ जाते हैं हमारे पास, देखिए ये वाली लाइट, इसमें आपको बैक लाइट भी मिलती है और फ्रंट लाइट भी मिलती है, दोनों होल्डर मिल जाते हैं इसको लगाने के लिए। तो इसको भी हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए ये वाली लाइट हमें कुछ इस तरीके से मिलती है और ये फ्रंट वाली लाइट हमें इस तरीके से मिलती है। तो फ्रंट वाली लाइट तो ये वैसी ही है जैसे मैंने अभी आपको सिंगल लाइट दिखाई थी, जिसके अंदर देखिए यहाँ पर चार बैटरी लगती हैं, ये देखिए। तो इसको तो हम चेक अब नहीं करेंगे और मैं आपको इसकी बैक लाइट को चेक करा देता हूँ, क्योंकि इसकी बैक लाइट जो है वो आपको पता लग जाएगी ये किस तरीके से वर्क कर रही है। ये देखिए ये इसकी बैक लाइट है और यहाँ पर जो है इसको, तो इसको मैंने अभी तक ओपन तो नहीं करा है, तो मैं इसको ओपन कर लेता। तो देखिए दोस्तों हमारी जो ये लाइट है ये फ्रंट साइड से ओपन होगी और फ्रंट साइड से ओपन होने के बाद हम इसके अंदर यहाँ साइड में बैटरी लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से ये हमारी जो है बैटरी लग जाएगी और इस तरीके से ही हमें देखने के लिए लाइट मिलती है। देखिए तो इसका कवर लगा लेते हैं हम। तो कवर कुछ इसी तरीके से वापसी ये देखिए पैक हो जाएगा इसका कवर। ये देखिए इस तरीके से ही इसका कवर वापसी लग जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये इसका पहला मोड, ये दूसरा, ये तीसरा मोड और ये चौथा मोड, ये पांचवा, ये छठा मोड और ये सातवां और ये आठवें पे जाके ये ऑफ हो जाएगी। तो ये कुछ इस तरीके से हमें देखने के लिए मिलती है। तो इसकी बैटरी हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये फ्रंट साइड से ओपन होगी, इसको हम साइड कर देते हैं। तो इसको हम दोस्तों अपनी शॉप पे मैं इसे सेल करता हूँ दो सौ सत्तर रुपये में, यानी कि फ्रंट और जो बैक है वो दो सौ सत्तर रुपये में हम सेल करते हैं। फिर आ जाते हैं हम यहाँ पर ये पुलिस वाला हॉर्न, इस तरीके से ये वाला हम सेल करते हैं दो सौ नब्बे रुपये में, जिसके अंदर हमें रिमोट कंट्रोल यहाँ पर मिलता है, ये चार बटन मिल जाते हैं इसके अंदर। तो इसको भी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि ये कुछ इस तरीके से हमें मिल जाता है। ये देखिए इसके अंदर हमें एक क्लैंप मिल जाती है होल्डर इसको लगाने के लिए। तो ये यहाँ से हमारा फ्रंट से ओपन हो जाता है। इसके अंदर देखिए बैटरी भी लगी हुई है, बैटरी इसकी फ्रंट में लगने के बाद और ये इस तरीके से ही बंद हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से ही लॉक हो जाता है। और इसके जो चार बटन दिए गए हैं चारों में अलग अलग साउंड है। देखिए पहला, ये दूसरा, ये तीसरा ये चौथा। तो इसके अंदर इस तरीके से साउंड है और इस तरीके से इसकी लाइट जो है वो दोस्तों जलती है। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं। फिर आ जाता है हमारा ये मिनी वाला हॉर्न, ये देखिए इस तरीके से। तो ये मिनी वाला जो हॉर्न है दोस्तों, हम सौ रुपये में सेल करते हैं बैटरी लगा के। यानी कि ये जितने भी आपको हॉर्न दिखाई दे रहे हैं, सब में बैटरी लगा के मिलती है। तो यहाँ पर ये सौ रुपये का सेल करते हैं। पहले ये अस्सी रुपये का सेल करते थे हम, लेकिन अब थोड़ा इसका रेट बढ़ गया है तो ये अब ये सौ रुपये में सेल हो रहा है। तो इसके अंदर भी हमारी ट्रिपल ए की बैटरी लगेगी। इस तरीके से बैटरी लगा के और इस तरीके से ये वाला कवर लगा के हम इसको बंद कर देंगे। तो ये मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो इसका जो है ये ढक्कन जो है सही से लगा के इसको यहाँ लगा के और इसको बंद कर देते हैं। ये देखिए, ये हो गया बंद। और इसका ये साउंड, ये इसका बटन है, देखिए, ये देखिए। तो कोई इसका साउंड भी दोस्तों काफ़ी तेज है, छोटा है लेकिन इसका साउंड काफ़ी तेज है, देखिए। तो इसको भी मैं साइड कर देता हूँ और आपको ये दूसरा दिखाता हूँ। इसके अंदर से हम बैटरी को बाहर निकाल लेते हैं। तो आज दोस्तों मैं आपको जो है सारे हॉर्न दिखाऊंगा, जितने भी ज़्यादातर जो नॉर्मल यूज होते हैं साइकिलों के अंदर, cycle में, bicycle में हॉर्न जो यूज होते हैं। अब देखिए ये हेडलाइट है, ये सिंपली खाली हेडलाइट ही दो सौ नब्बे रुपये की बिकती है। और इस लाइट के अंदर जो इसलिए महंगी है क्योंकि चार्जिंग वाली है और ये थोड़ा ये थोड़ा इसकी जो क्वालिटी है वो अलग है, तो इसलिए जो इसका प्राइस है वो ज़्यादा है। तो ये लाइट कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। ये हमें चार्जिंग इसके साथ केबल मिल जाती है। ये हमें यहाँ पर हैंडल का इसका वो मिल जाता है। यहाँ पर कोई स्क्रू वगैरह नहीं है, सिंपली यहाँ पर हमें बेल्ट मिलती है। तो ये देखिए मैं आपको जला के दिखाता हूँ। ये देखिए इसका ये पहला मोड है, ये इसका जो लो वाला मोड है, ये इसका देखिए स्लो मोशन वाला मोड है और ये इसका ऑफ है। यानी कि तीन मोड मिलते हैं हमें देखने के लिए। और चार्जिंग पॉइंट हमें इसका ये वाला देखने के लिए मिल जाता है। देखिए ये इसका चार्जिंग पॉइंट है, तो इसको भी हम साइड कर देते हैं। फिर हमें देखने के लिए मिलती है ये वाली लाइट। देखिए ये प्रोजेक्टर लाइट है इसके अंदर, तो यहाँ पर हमें प्रोजेक्टर देखने के लिए मिलता है। देखिए इस तरीके से ये लाइट मिल जाती है हमें। तो ये वाली मैं सेल करता हूँ चार सौ बीस रुपये की। ये चार सौ बीस रुपये की सेल होती है। इसके अंदर भी हमें इस तरीके से यहाँ पर बेल्ट मिलती है देखने के लिए। तो ये जो चार्जिंग होती है, चार्जिंग पोर्ट जो है इसका, चार्जिंग पोर्ट मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। ये देखिए ये इसका चार्जिंग पोर्ट है और यहाँ पर इसका ये बटन लगा हुआ है। तो इसका ये पहला मोड, ये देखिए ये पहला मोड है। और यहाँ पर देखिए हमें राउंड के लिए मिली है। देखिए इसका जो फोकस है वो कम ज़्यादा करने के लिए, देखिए ये देखिए इससे कम ज़्यादा होता है। ये दूसरा मोड है, यानी कि ये दोनों जलेगी रेड। ये तीसरा मोड है, तीनों में जलेगी। ये डिस्को वाली लाइट हो गई इसकी और ये ऑफ हो गई। तो देखिए इसकी एलईडी भी काफ़ी बड़ी है। देखिए एलईडी ये देखिए जूम हो जाती है। देखिए ये देखिए एलईडी इसकी जूम हो जाती है और इसी तरीके से इसकी जो लाइट है वो जलती है। तो इसको भी साइड कर देते हैं हम। फिर आ जाते हैं हमारा देखिए स्पीडोमीटर। तो स्पीडोमीटर में cycle में लगा के सेल, इसको जो सेल करते हैं हम तीन सौ बीस रुपये में, यानी अगर कोई भाई इसे लेके जाता है तो हम इसे तीन सौ रुपये का सेल करते हैं, और अगर हम इसको लगाते हैं cycle में तो हम तो बीस रुपये एक्स्ट्रा लेते हैं लगाने के लिए, तो हम इसे तीन सौ बीस रुपये का सेल करते हैं। तो इसको भी मैं आपको एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ। तो cycle में तो लगाने के लिए मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। सिंपली मैं इसको आपको ऑन करके दिखा देता हूँ कि ये जो डिस्प्ले है किस तरीके से इसकी दिखाई देती है। तो इसको यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। इसके साथ हमें सारा ही सामान मिल जाता है, कुछ भी सामान हमें लेने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ तक कि इसके अंदर हमें बैटरी भी देखने के लिए मिल जाती है। तो मैं इसको आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम इसको जो है इस तरीके से पहले राउंड में घुमाएंगे इसको। तो राउंड में घुमाने के बाद जो है ये हमें, ये देखिए ये ढक्कन खुल गया इसका। फिर इसको ऐसे करके बाहर निकाल लेंगे, फिर इस बैटरी को निकालेंगे और इस बैटरी को आप सिंपली इस तरीके से रख देंगे इसके ऊपर। तो अब देखिए मैं इसकी जो आपको डिस्प्ले दिखाता हूँ और इसको राउंड करके ऐसे घुमा देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इसकी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। और यहाँ पर मैं आपको फुल वाली डिस्प्ले दिखाता हूँ कि जो फुल वाली डिस्प्ले है वो इसकी देखने के लिए देखिए ऐसी मिलती है। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।